Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे Faraday's law of electrolysis. ठीक है, तो Faraday's law of electrolysis class 12th के बोर्ड एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से न्यूमेरिकल आपके पूछे जाते हैं। तो Faraday's law of electrolysis से पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए electrolysis होता क्या है। तो सबसे पहले हम आसान सी भाषा में समझेंगे कि electrolysis का मतलब क्या होता है। बच्चों electrolysis का मतलब होता है कि जैसे हमने यहाँ पर एक कंटेनर ले लिया, ठीक, कंटेनर ले लिया और उस कंटेनर में एक तो हम एनोड लगा देंगे, है ना, और एक लगा देंगे उसमें हम कैथोड, ओके, और यहाँ पर एक इलेक्ट्रोलाइट भर देंगे, है ना, यहाँ पर एक इलेक्ट्रोलाइट फिल कर देंगे, ओके, और उसके बाद में फिर हम क्या करेंगे, इसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर देंगे, ठीक, इसमें क्या करेंगे हम, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेंगे। तो जैसे ही हम इन इलेक्ट्रोड के थ्रू क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट यानी इस सोल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेंगे, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रोलाइट होगा वो अपने आयंस में टूट जाएगा, यानी प्लस और माइनस के चार्ज में ये टूट जाएगा, ठीक है, और टूटने के बाद में ये अपोजिट चार्जेस की ओर जाने लगेगा, ठीक है। तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं electrolysis. आपको समझ में आ गया होगा कि electrolysis होता क्या है। अब हम electrolysis के बाद में सबसे पहले समझेंगे फैराडेज फर्स्ट लॉ, यानी फैराडे का फर्स्ट लॉ क्या है, ठीक, इसको समझ लेते हैं बच्चों। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं फैराडेज फर्स्ट लॉ की, तो फैराडेज फर्स्ट लॉ होता क्या है, the mass of substance deposited, यानी the mass of substance deposited are the mass of gas liberated, है ना। या तो क्या होगा कि किसी सब्सटेंस का मास डिपॉजिट होगा या फिर किसी गैस का जो मास होगा वो लिबरेट होगा एट अ पार्टिकुलर इलेक्ट्रोड, ठीक है, at a particular electrode is directly proportional to the amount of charge, है ना। जो m होगा वो चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, passing through solution are electro electrolyte होगा यहाँ पर, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। यानी बच्चों यहाँ पर क्या हम बताएंगे, बात समझेंगे, इसका जो फर्स्ट लॉ है यानी फैराडेज का जो फर्स्ट लॉ है उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। हमारे पास एक सोल्यूशन है, ठीक है, जिसमें इलेक्ट्रो सॉल्यूशन का मतलब वही इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, और यहाँ पर दो हमारे इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं, है ना, एक एनोड है और एक कैथोड है, ठीक है। तो देखो बच्चों इसमें क्या होगा कि जैसे हम इसमें क्या करेंगे, इस इलेक्ट्रोलाइट में करंट फ्लो कराएंगे, ठीक है, तो कॉमन सी बात है करंट फ्लो कराएंगे तो चार्जेस क्या होंगे, अपोजिट पोल्स की ओर जाएंगे। तो यहाँ पर एक तो रिडक्शन होगा और एक ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर जैसे जैसे चार्ज इसमें फ्लो कराया जाएगा, यहाँ कैथोड पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो चार्ज होगा वो क्या होगा, स्टोर होगा, मतलब जमा होगा जा करके, ठीक है। तो वही चीज़ बताया गया है कि इसमें क्या होगा, जो मास है, है ना, यानी किसी सब्सटेंस का जो मास है, substance, the mass of substance deposited और मास ऑफ गैस लिबरेटेड, है ना, तो क्या होगा, जो एम होगा, जो मास ऑफ सब्सटेंस होगा वो क्या होगा, चार्ज के प्रोपोर्शनल होगा, ठीक। अब हम प्रोपोर्शनल हटाएँगे तो एक कांस्टेंट वैल्यू होगी, तो M equal to Z into Q, ठीक, जेड कांस्टेंट वैल्यू है, है ना। उसके बाद बच्चों Q इक्वल टू क्या होता है, I T होता है, है ना, ये चीज़ आपको पता है, Q equal to I T होता है, तो Z की जगह पे हम I T की वैल्यू रख देंगे, ठीक। एक चीज़ और जान लेते हैं बच्चों, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं Z इक्वल टू क्या होता है, तो Z इक्वल टू होता है इक्विवेलेंट मास अपॉन में फैराडेज कांस्टेंट। F की वैल्यू 96500 होती है और यहाँ पर ये F होता क्या है, तो charge on 1 mole of electron, यानी एक मोल इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वही हमारी F की वैल्यू होती है, ठीक। और इक्विवेलेंट मास की अगर बात करते हैं तो E इक्वल टू, या इक्विवेलेंट वेट की बात करते हैं तो E इक्वल टू होता है मोलर मास अपॉन एक्स, ठीक है। जहां पर एक्स क्या है, तो एक्स हमारा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, यानी अगर चाहें तो हम फॉर्मूले में E upon F I T रख सकते हैं, ये वैल्यू आ जाएगी, है ना। इस तरीके से ये हो गया हमारा फैराडेज फर्स्ट लॉ। उसी तरफ हम फैराडेज सेकेंड लॉ की बात करते हैं, तो फैराडेज का सेकेंड लॉ क्या है बच्चों, देखो फैराडे के सेकेंड लॉ में ये कहा गया है कि if the same amount, amount of electric charge, है ना, pass through a different electrolytes, then amount of substance deposited or liberated is directly proportional to its equivalent weight, है ना। देखो यहाँ पर बताया गया है कि अगर हम क्या करते हैं कि चलो यहाँ पर दो हम इलेक्ट्रोड ले लेते हैं, डिफरेंट दो इलेक्ट्रोलाइट ले लेते हैं, एक अगर जिंक सल्फेट का है तो दूसरा कॉपर सल्फेट का है। हमने इसमें दो इलेक्ट्रोड डाले, यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड डाले। अगर हम क्या करते हैं, same amount of electric charge pass कराते हैं, अब इनको हम सीरीज के फॉर्म में जोड़ेंगे। सीरीज में फॉर्म में क्यों जोड़ेंगे, तो सीरीज फॉर्म में इसलिए जोड़ेंगे ताकि हमारा करंट सेम रहे, ठीक है। तो इनको क्या होगा, जब हम सीरीज फॉर्म में जोड़ेंगे तो यहाँ पर बताया गया if same amount of electric charge, यानी same amount of electric charge pass through different electrolyte, different electrolyte के बीच में अगर सेम करंट फ्लो किया जाता है बच्चों, the amount of substance deposited, है ना, जो सब्सटेंस का अमाउंट होगा वो या तो डिपॉजिट होगा, या तो कहीं ना कहीं डिपॉजिट होगा, या फिर क्या होगा, लिबरेट होगा, है ना। तो वो क्या होगा, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके इक्विवेलेंट वेट के, ठीक है। यानी यहाँ पर बात करते हैं कि mass of zinc proportional to Q और मास ऑफ जिंक अगर हम प्रोपोर्शनल हटाते हैं तो यहाँ पर जेड आ जाता है कांस्टेंट वैल्यू इंटू क्यू, यहाँ पर ये आ गया। और हमें पता है जेड इक्वल टू क्या होता है, equivalent weight upon Faraday's constant, और क्यू की जगह हम क्या रख सकते हैं, Q, Q equal to I T होता है। तो वैसे ही यहाँ पर कॉपर का हो जाएगा, यानी कॉपर का मास प्रोपोर्शनल टू चार्ज के, तो यहाँ पर कांस्टेंट वैल्यू आ जाएगी। तो बात यहाँ पर भी आ गई, Q equal to I T आ गया, ठीक, ये चीज़ समझ में आई। अब देखो mass of zinc upon mass of copper equal में क्या हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा E I T upon Faraday's constant, है ना। और देखिएगा यहां पर ये होगा किसका, हाँ ये होगा, अ, जिंक का, और यहां पर क्या हो जाएगा ई यानी equivalent weight of copper I T और अपॉन में एफ। तो ये तो ये कट गया, आई टी कट गया, एफ कट गया, तो यहाँ पर बचा क्या, M Z N upon M C U बराबर E Z N upon E copper, है ना। तो ये फॉर्मूला निकल के आता है। बेसिकली कुछ था नहीं ज़्यादा, अ, Faradays law electrolysis इंपॉर्टेंट था हमारा। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for this class.